Hello students, welcome back my YouTube channel drawing 78। बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे badminton racket and shuttlecock का चित्र बनाना। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जितना लंबा चित्र बनाना है उतनी लंबी एक रेखा खींच लेते हैं। हम रैकेट का चित्र लगभग 18 सेंटीमीटर का बना रहे हैं। चित्र की नाप कुछ भी हो सकती है, ध्यान रखना है 15 सेंटीमीटर से छोटा ना होने पाए। अब देखिए 18 सेंटीमीटर रेखा के तीन भाग करेंगे हम, यानी कि 6-6 सेंटीमीटर के हम निशान लगा लेते हैं। पहले वाले हिस्से में रैकेट की आगे की गोलाई हो जाएगी, जाली वाला हिस्सा, बीच में हैंडल की राड हो जाएगी और इस तरफ पकड़ने के लिए जो हैंडल में मुठिया लगी होती है। जाली वाला हिस्सा बिल्कुल वृत्ताकार ना होकर थोड़ा सा अंडाकार होता है, यानी इधर को हल्का सा लंबा होगा। उसके लिए देखिए हम बाहर की ओर बढ़ा लेते हैं वृत्त को। अब देखिए पहले वाले वृत्त को हम इरेज कर देते हैं। अब इस फ्रेम की मोटाई दिखाने के लिए इसके अंदर हम बराबर गैप छोड़ते हुए एक रेखा और खींचते हैं। दोनों रेखाओं के बीच में उतना ही गैप छोड़ते हैं जितना कि हमें फ्रेम की मोटाई रखना है। अब देखिए इस फ्रेम से हैंडल को जोड़ेंगे। इस रेखा को और इस रेखा को हम इरेज कर देते हैं। अब यहाँ से पकड़ने के लिए हैंडल लगी हुई है। इस रेखा के दोनों ओर बिल्कुल बराबर ही बनाते हैं, जिससे कि हमारा चित्र टेढ़ा ना होने पाए। इसके लिए हम स्केल का भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें हम जाली बनाएंगे।
यहाँ पर हम स्केल का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए, खड़ी रेखाएँ बनाते समय हम स्केल का प्रयोग कर रहे हैं। जो सबसे पहले हमने बीच में एक रेखा बनाई थी ताकि हमारा चित्र टेढ़ा ना होने पाए, अब इसको इरेज कर देते हैं। इसकी शेडिंग करने से पहले हम शटल काक यानी कि चिड़िया को भी बना लेते हैं। इसके लिए भी बीच में एक सीधी रेखा खींच लेंगे ताकि हमारा चित्र टेढ़ा ना होने पाए। अब देखिए, इंग्लिश के you letter जैसे हम इसका निचला हिस्सा बनाते हैं। इस रेखा के दोनों ओर बिल्कुल बराबर ही होना चाहिए। अब इसकी जितना चौड़ाई रखना है दोनों ओर उतनी दूरी पर हम निशान लगा लेते हैं और नीचे से मिला देते हैं। अब देखिए, इतना ही गोल हमने ऊपर भी कर दिया। अब देखिए, इस चिड़िया के जितने भी पंख बनाने हैं उतनी रेखाएँ हम खींच लेते हैं। एक पंख ये हो जाएगा, एक ये हो जाएगा, एक ये हो जाएगा। इनके बीच में और भी बना लेते हैं। एक यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा, दूसरा यहाँ से यहाँ तक। ऐसे ही इस तरफ़ भी बना लेंगे। ये पर सबसे ऊपर है, अर्थात ये पूरा दिखाई दे रहा है। ये वाला इसके नीचे पड़ रहा है, ये वाला इसके नीचे है। इसी प्रकार अगला उसके नीचे बनाएँगे। सबसे नीचे ये वाला दिखाई दे रहा है। ये सभी पर आपस में बंधे रहते हैं। यहाँ भी बंधे हैं और नीचे देखिए यहाँ भी आपस में बंधे हुए हैं।
अब हम इसकी शेडिंग करेंगे। शेडिंग की शुरुआत हम रैकेट से करेंगे। सबसे पहले तो इसका हम हैंडल काला करते हैं। मान लेते हैं ऊपर की ओर से लाइट पड़ रही है तो ऊपर की ओर कम काला, नीचे की ओर ज़्यादा काला दिखेगा। इस फ्रेम में भी हम गहरा शेड दे देते हैं, अर्थात ज़्यादा काला कर देते हैं। ऐसे ही बिल्कुल shuttlecock में भी हम शेडिंग करेंगे। देखिए सबसे ऊपर ये पर है, इसके नीचे इस पर पर इसकी छाया पड़ रही है, अर्थात यहाँ पर ये थोड़ा डार्क दिखेगा। इसकी छाया इस पर दिखाएँगे, ऐसे ही इसकी इस पर दिखाई देगी। ये हिस्सा कुछ ज़्यादा ही डार्क होता है, इसको हमने ज़्यादा काला कर दिया। यदि इस ओर से प्रकाश पड़ रहा है तो इस ओर छाया दिखाई देगी। अब देखिए ये पर किस प्रकार बने हुए हैं। इसमें हम बिल्कुल महीन रेखाएँ बना देते हैं।
इस तरफ़ हम हल्का ही सेट देंगे। एक बार चित्र को हम थोड़ा सा गहरा कर लेते हैं। इसके हैंडल पर उभरी हुई रेखाएँ बनी होती हैं, इनको भी हम बना देते हैं। तो इस प्रकार देखिए बच्चों, छाया प्रकाश युक्त बैडमिंटन रैकेट और चिड़िया का चित्र बनकर तैयार हो जाता है। आपको यदि हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें और चैनल को यदि आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें ताकि हमारे अन्य वीडियो भी आपको प्राप्त हो सकें।